हेलो दोस्तों, आप सबने चाँद और सितारे को एक साथ देखा होगा आज तो बहुत सुंदर दिखाई दे रहा था, लेकिन इसके पीछे भी एक साइंस है और जो सितारा आप सब देख रहे थे ना, वो सितारा दरअसल एक प्लानेट है जो कि सितारे की तरफ बिहेव कर रहा था। तो हम सब ये तो जानते हैं कि हमारा जो प्लानेट है उसका खुद का लाइट नहीं होती, तो फिर भी वो क्यों चमक रहा था? सवाल ये आता है कि क्यों इतना चमक रहा था? आज तो बहुत ज़्यादा ब्राइट भी दिखाई दे रहा था। तो हाँ, अगर स्टार नहीं है तो इतना चमक चमकदार कैसे दिखाई दे रहा था? तो मैं इसे डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे कोई प्लानेट स्टार की तरह बिहेव करता है। और वो जो दिखाई दिया, जो इंसिडेंट हमें दिखाई दिया, कुछ लोग तो बोलते हैं ये सुपर नेचुरल पावर है, क्यों ऐसे हो रहा है, ये तो पहली बार हुआ। लेकिन मैं बता दूँ कि ये सुपर नेचुरल इंसिडेंट नहीं है, ये एक नेचुरल इंसिडेंट है। और जो दिखाई दिया ना आप सबको, वो वेनस है, हमारा जो शुक्र ग्रह है, वो शुक्र ग्रह है और ये वेनस एक्लिप्स कहा जाता है इसे। तो हमारे जो सन है और जो वेनस है और जो हमारे मून और स्ट्रेट लाइन में आ गए थे और मून थोड़ा सा ऊपर हुआ तो उसके नीचे हमें क्या दिखाई दिया, वेनस दिखाई दिया, वेनस। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारा सूरज का लाइट आकर वेनस पर रिफ्लेक्ट होती है और वेनस चमकीला दिखाई दे। देखो, इसका खुद का लाइट नहीं है, लेकिन वहाँ से जो लाइट आ रही है, लाइट यहाँ पर टकरा कर मेरे आँखों तक आ रही है। लाइट का इंफॉर्मेशन अगर मेरे आँखों तक पहुँच रही है तो मुझे ये चमकीला दिखाई देगा। यही वजह है कि जो प्लानेट है वो स्टार की तरफ बिहेव कर रहा है और ये बहुत ज़्यादा दूर में था, ये बहुत ज़्यादा ही दूर में था, इसीलिए हमें कुछ बहुत ज़्यादा चमकीला दिखाई दे रहा था। तो मैंने जो समझाया अभी उसे थोड़ा सा एक्सपेरिमेंटली करके देख लेते हैं। तो उतना तो समझा नहीं सकूँगा एक्सपेरिमेंटली क्योंकि जगह बहुत कम है और वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस में रहते हैं वो जो प्लानेट सब हैं। तो हाँ, तो फिर भी समझाने की कोशिश करता हूँ। तो जो वो दिखाई दे रहा है वो हमारा सन हो गया, लाइट जो आ रही है वहाँ से। और सेकंड ये जो है ये हमारा वेनस हो गया और ये हो गया अपना मून, ये मून हो गया, वो सन है, ये वेनस और ये मून। तो जब ये एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं तो कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। मतलब जब हमारा जो मून है वो moon Venus और सन एक स्ट्रेट लाइन में आ जाते हैं तो वो दिखाई नहीं देते, लेकिन जैसे जैसे मून थोड़ा सा अपने ऑर्बिट में आगे बढ़ता चला जाता है तो ये जो हमारा वेनस है वो एक चमकीले तारे की तरह दिखाई देता है, एक चमकीले तारे की तरह दिखाई देता है। ये थोड़ा सा लाइट का इशू है, लेकिन रुक जाओ यार। हाँ तो ऐसे कुछ चमकीले तारे की तरह बिहेव करता है क्योंकि सूरज की जो रोशनी है पहले वेनस में गिरती है और वो रिफ्लेक्ट होकर हमारे अर्थ तक पहुँच जाती है और हमारे जो मून है उसकी भी लाइट देखो नीचे के साइड कैसे दिखाई दे रहा है। तो कुछ ऐसा होता है ये इंसिडेंट, तो ये सुपर नेचुरल नहीं है। इसे हम अगर गौर से देखें तो ये जो है ये हमारा वेनस है और ये हमारा मून है। तो हाँ, तो ये जो एक्लिप्स होती है साल में रेयर रेयर होती है, ऐसे ये हर समय नहीं होती, तो इसीलिए हमें बहुत दिन के बाद ये नज़ारा देखने को मिला है। तो हाँ, तो ये कोई सुपर नेचुरल थिंग्स नहीं है, तो इसके पीछे बहुत बड़ा साइंस है। मैं इस वीडियो में तो कुछ बता नहीं पाया, तो मैं और एक वीडियो बनाऊंगा इसका डिटेल।